नमस्ते, मैं हूँ हितेंद्र और आप देख रहे हैं जोग्राफिया। अंध महासागर की धाराओं को यानी अटलांटिक ओशन की करंट्स को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए हम लोग अंध महासागर की पहले गर्म धाराओं को डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, ये सबसे पहले है उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा। उत्तरी भूमध्य रेखीय क्यों? क्योंकि भूमध्य रेखा के उत्तर में बहती है और कहां से कहां ये लगभग समांतर सी बहती है, भूमध्य रेखा के लगभग समांतर सी। अफ्रीकी तट से, ये अफ्रीका का तट है, इस अफ्रीका के तट से पश्चिमी द्वीप समूह की ओर जाती है, कैरेबियन सागर की ओर जाती है। इसकी दिशा क्या होती है? पूर्व से पश्चिम। ये पूर्व दिशा है और ये पश्चिम दिशा है, तो पूर्व से पश्चिम की ओर उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा बहती है। इसको प्रबलता प्रदान करने में इस इलाके में एक तो कनारी की धारा बहती है इस तरह से, तो कनारी की धारा का पानी आगे जाकर उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा में मिल जाता है और साथ में इस इलाके में उत्तरी पूर्वी व्यापारिक पवनें भी चलती हैं। हम लोग डिस्कस कर चुके हैं उन कारकों को जो सागरीय धाराओं की उत्पत्ति में सहायक होते हैं। इस रूप में उत्तरी पूर्वी व्यापारिक पवनें सागर के पानी को गति देती हैं और वो सागर के पानी को भूमध्य रेखा के पास में पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर गतिमान करती हैं, जिससे इस धारा का उद्भव होता है। इसके बाद में आप ये थोड़ा सा देखेंगे, लगभग जीरो से दस डिग्री नॉर्थ के आसपास ये धारा उत्पन्न होती है। कनारी की धारा और उत्तरी पूर्वी व्यापारिक पवनें इसको प्रबलता देती हैं। यहाँ ये दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप है। क्या है? दक्षिणी अमेरिका। इस दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप का ये उत्तरी तट है, ये वाला एरिया कौन सा तट है? उत्तरी तट। यहाँ उत्तरी तट से टकराकर ये धारा दो भागों में बढ़ जाती है। एक पानी ऐसे चला जाता है और दूसरा पानी इधर कैरेबियन सागर की ओर बढ़ता है। द्विशाखित हो गई है। दक्षिणी अमेरिका के उत्तरी तट से टकराकर ये दो भागों में बढ़ती है। एक शाखा वेस्ट इंडीज के पूर्व की ओर चलती है, एक शाखा वेस्ट इंडीज के दक्षिण की ओर चलती है। एक उत्तर पूर्व की ओर, दूसरा दक्षिण पश्चिम की ओर चलती है। इसके बाद ये भी हम लोग थोड़ा सा इस पर गौर करेंगे। ये जो उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा है दो भागों में बट गई है। इससे पहले एक थोड़ी सी बात और हम लोग जानेंगे। भूमध्य रेखा के उत्तर में तो ये हुई उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा। यहाँ भूमध्य रेखा के दक्षिण में एक और धारा बहती है, उसका नाम क्या है? दक्षिणी भूमध्य रेखीय धारा, क्योंकि ये दक्षिण दिशा की ओर बहती है। ये ब्राजील का साओ रॉक अंतरीप है, साओ रॉक अंतरीप। इस साओ रॉक अंतरीप से ये धारा टकराती है, दक्षिणी भूमध्य रेखीय धारा टकरा जाती है और ये भी दो भागों में बढ़ती है। इसका एक हिस्सा चला गया उत्तरी गोलार्ध में, जो यहाँ उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा से मिल जाता है। इसका एक हिस्सा यहाँ साओ रॉक अंतरीप से टकराकर दक्षिण की ओर बढ़ जाता है, जिसको हम ब्राजील धारा के नाम से जानते हैं। यहाँ आपको यह समझना है कि ये जो उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा है, इसमें दक्षिणी भूमध्य रेखीय धारा का भी कुछ जल आकर के मिल जाता है। चलिए अब वापस उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा की ओर अपन चलते हैं।
हम जानते हैं यह धारा ऐसे आई थी, दो भागों में बटी थी, एक पानी ऐसे चला गया वेस्ट इंडीज के उत्तर पूर्व की ओर, ठीक है, अब उत्तर पश्चिम की ओर। अब यहाँ उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा का यह विस्तार है, कौन सी? एंटिलीज धारा, ठीक है। इसको किस नाम से जाना गया? एंटिलीज धारा के नाम से, जो वेस्ट इंडीज के उत्तरी किनारे के समांतर आगे बढ़ जाती है, ठीक है, पश्चिमी द्वीप समूह के किनारे से। यहाँ इसकी दिशा होती है दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर। ये दक्षिण पूर्व है और ये उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ने की कोशिश करती है। ये तो पहली शाखा जो उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा से टूट करके आगे बढ़ी। एक शाखा ये वाली है जो फ्लोरिडा धारा के नाम से जानती है, इसको क्या कहा गया? फ्लोरिडा धारा। यही इसमें एक पानी आया दक्षिणी भूमध्य रेखीय धारा का और ये इस तरह से आगे बढ़ती है कैरेबियन सागर की ओर। यहाँ ये धारा कैरेबियन सागर में आती है और कैरेबियन सागर से युकाटन चैनल होते हुए ये इस मैक्सिको की खाड़ी में प्रवेश करती है, मैक्सिको की खाड़ी में। और मैक्सिको की खाड़ी में प्रवेश करने के बाद ये हुआ फ्लोरिडा जल डमरू मध्य। इस फ्लोरिडा जल डमरू मध्य से बाहर निकल जाती है। बाहर निकलते ही यहाँ इसमें जो एंटिलीज का पानी आ रहा था, एंटिलीज धारा का, वो भी इसमें मिल जाता है। अब थोड़ी सी प्रबलता इसको मिल गई और ये फ्लोरिडा धारा के नाम से यहाँ तक आती है हेटरस अंतरीप तक, जो 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश के आसपास होता है। यूएसए का हिस्सा है हेटरस अंतरीप, यहाँ तक ये आती है फ्लोरिडा धारा। इसके बाद देखिए आ, ये देखेंगे कैरेबियन सागर से हेटरस अंतरीप तक इसकी यात्रा होती है फ्लोरिडा धारा की। फ्लोरिडा जलडमरू मध्य से निकलते ही एंटिलीज धारा इसमें मिल जाती है और हेटरस अंतरीप तक इसका नाम रहता है फ्लोरिडा धारा। यहाँ तक ये इसी नाम से बहती है। इसके बाद हेटरस अंतरीप के बाद इसका नाम बदल जाता है। अब 30 डिग्री नॉर्थ यानी हेटरस अंतरीप के बाद इसको कहा जाता है गल्फ स्ट्रीम और ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के पूर्वी तट का अनुसरण करते हुए उत्तर पूर्व दिशा की ओर बढ़ती है। यहाँ आते आते इसमें पछुआ पवनों का प्रभाव शुरू हो जाता है, ठीक है। ये न्यू फाउंडलैंड है और ये न्यू फाउंडलैंड के आसपास यहाँ आती है। इसी जगह पर यहाँ lebrador की ठंडी धारा भी आती है। इस गल्फ स्ट्रीम का के गर्म पानी का और lebrador के ठंडे पानी का यहाँ पर मिश्रण होता है और मिश्रण होने की वजह से यहाँ दो फिनोमिना नजर आते हैं। एक तो घना कोहरा यहाँ पर नजर आता है, तो विजिबिलिटी जीरो हो जाती है, बहुत कम हो जाती है विजिबिलिटी, दृश्यता बहुत कम हो जाती है। और साथ में यहाँ ऐसा फिनोमिना क्रिएट होता है, प्रकाश संश्लेषण भी क्योंकि होता ही है, ऊपरी परत है, तो यहाँ पर इस गर्म और ठंडे पानी के मिश्रण से प्लैंकटन जैसी चीजों की उत्पत्ति का रास्ता खुल जाता है, जो मछलियों का, प्रवालों का भोजन होता है। इस वजह से यहाँ पर समुद्री जीवन गति लेने लगता है। मछलियों का भोजन है तो प्राणी कहाँ होगा, जहाँ ज्यादा भोजन उसको प्राप्त होगा वहाँ लोग, वहाँ प्राणियों का संकेंद्रण होने लगता है।
बड़ी मछलियाँ छोटी मछलियों का शिकार करती हैं। तो कुल मिलाकर इस इलाके में इसको ग्रांड बैंक कहा जाता है, जो मत्स्य क्षेत्र है, फिशरीज बैंक है, और इसका इस इलाके की इकोनॉमी में बहुत बड़ा रोल होता है। यहाँ पर है ग्रांड बैंक। इसके बाद हम बात करेंगे उत्तरी अटलांटिक प्रवाह की। प्रवाह क्यों? क्योंकि इसके ऊपर स्पष्ट रूप से पछुआ पवन प्रवाह का योगदान रहा। ये गल्फ स्ट्रीम आई और गल्फ स्ट्रीम पर न्यूफाउंडलैंड तक आते आते इस पर पछुआ पवनों का स्पष्ट प्रभाव शुरू हो जाता है। पछुआ पवनें इस दिशा में गतिमान होती हैं, पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर, इसलिए सागर के पानी को भी ये गति दे देती हैं। लिहाजा ये पानी इस दिशा में यूरोप की ओर बढ़ता है और यूरोप तक आते आते ये कई शाखाओं में विभक्त हो जाती है। क्योंकि नदी भी समुद्र में मिलने से पहले कई शाखाओं में विभक्त हो जाती है और उस दृश्यावली को डेल्टा कहा जाता है, डेल्टा। इसलिए इस यहाँ पर gulf stream का इसको डेल्टा कहा जाता है, gulf stream का डेल्टा। ये कई शाखाओं में विभक्त हो जाती है। मूल नाम इसका गल्फ स्ट्रीम है, इसे कहा जाता है गल्फ स्ट्रीम का डेल्टा। उत्तरी अटलांटिक प्रवाह कई भागों में विभक्त होती है, मूल रूप से इसका नाम गल्फ स्ट्रीम होता है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखने की कोशिश करेंगे। ये भी एक गर्म धारा है यूरोप की ओर। ये देखिए गल्फ स्ट्रीम का डेल्टा यूरोप की ओर अनेक शाखाओं में विभाजित होने के कारण। अब दो तीन छोटी धाराओं का भी हम लोग जिक्र कर लेते हैं। ये आइसलैंड है और आइसलैंड के पास जो पानी पहुंचता है एक शाखा, उसको इरमिंगर धारा के नाम से जाना जाता है। इरमिंगर धारा, ये ध्यान रखेंगे, ये इरमिंगर धारा है। एक है रेनेल धारा, ये पुर्तगाल के आसपास ये बिस्के की खाड़ी है। एक धारा, छोटी धारा यहाँ बिस्के की खाड़ी में पहुंचती है, इसको रेनेल धारा के नाम से जाना जाता है। बिस्के की खाड़ी में कौन सी धारा गई? रेनेल धारा। इरमिंगर धारा भी गर्म है और रेनेल धारा भी गर्म है। इसी के साथ दोस्तों ये नॉर्वे है और नॉर्वे के पास भी एक शाखा पहुंचती है जिसे नॉर्वे की धारा कहा जाता है। ये भी गर्म धारा होती है, नॉर्वे की गर्म धारा। तो इरमिंगर धारा, रेनेल धारा और नॉर्वे की रेने, नॉर्वे की गर्म धारा, ये छोटी धाराएं हैं जो गल्फ स्ट्रीम का ही पार्ट होती है। डेल्टा बनने की वजह से ये उत्पन्न होती हैं। अब दो तीन बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। ग्रांड बैंक का आविर्भाव गल्फ स्ट्रीम की वजह से, lebrador की वजह से हुआ, जो न्यूफाउंडलैंड के पास में होता है। अनेक बार परीक्षाओं में इस प्रश्न को पूछा जाता है। एक, जब आप लोग जलवायु को डिस्कस करेंगे तो विश्व जलवायु में पश्चिमी यूरोप की जलवायु खास मायने रखती है। इस पश्चिमी यूरोप की जो जलवायु है इसको डिजाइन करने में इस गल्फ स्ट्रीम का बड़ा रोल होता है। जाड़े के दिनों में विशेष रूप से उच्च अक्षांशों का मसला है, यहाँ उच्च अक्षांश पाए जाते हैं, उच्च अक्षांशों में ज्यादा सर्दी पड़ती है।
तो यहाँ जमाव बिंदु के आसपास स्थितियाँ पहुँच जाती हैं, लेकिन जाड़े की ऋतु में गल्फ स्ट्रीम का गर्म पानी जैसे ही वहाँ तक पहुँचता है, यूरोप के पास में, पश्चिमी यूरोप के पास में तो वहाँ का तापमान लगभग चार डिग्री फ़ॉरेनहाइट तक बढ़ जाता है। इसका परिणाम यह होता है कि जाड़े की ऋतु में भी इन बंदरगाहों को जबकि जम जाना चाहिए था, इसके बावजूद इस गर्म पानी की वजह से वो बंदरगाह खुले रहते हैं और वहाँ की इकोनॉमी को एक बूस्टअप मिल जाता है, इकोनॉमी को रफ्तार मिल जाती है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि यहाँ के बंदरगाह ठंडे मौसम में भी खुले रहते हैं। तो दो बातें हुई, एक तो यूरोप तुल्य जलवायु का को डिजाइन करने में गल्फ स्ट्रीम का बड़ा रोल रहा और एक बंदरगाहों को सर्दी के मौसम में भी खुला रखने में इस धारा का रोल रहता है। इसी के साथ हम लोग अटलांटिक महासागर की ठंडी धाराओं को भी डिस्कस कर लेते हैं। ये बेफिन की खाड़ी है और बेफिन की खाड़ी से ध्रुवों का ठंडा पानी, उत्तरी ध्रुव का ठंडा पानी दक्षिण दिशा की ओर गति करता है। इसे lebrador धारा के नाम से जाना जाता है। न्यू फाउंडलैंड के पास आती है, जहाँ हमने ग्रांड बैंक की बात की थी, यहाँ पर ये गल्फ स्ट्रीम के गर्म पानी से इस ठंडे पानी का मिश्रण होता है। ये धारा, lebrador धारा, अपने साथ बड़े-बड़े हिमखंडों को भी बहाकर लाती है। प्लावी हिमशैल होते हैं और इनको बहा करके लाती है, जिससे जहाजों को खतरा भी हो सकता है। ठीक है, और न्यू फाउंडलैंड के पास घना कोहरा और ग्रांड बैंक मत्स्य क्षेत्र की हम लोग बात कर चुके हैं। तो ये lebrador धारा है। आ, एक और खास बात, ये lebrador धारा का पानी या गल्फ स्ट्रीम से मिश्रित होता है। अंततः ये धारा यूएसए के तट का अनुसरण करते हुए हेटरस अंतरीप तक पहुँचती है। तो ये कैसे होगा? गल्फ स्ट्रीम इसके थोड़ा सा पूर्व की ओर बहती है और इसके पश्चिम की ओर किनारे के पास में lebrador धारा अंततः इसका कुछ पानी, ठंडा पानी हेटरस अंतरीप तक पहुँचता है। यानी आप देखेंगे कि किनारे के पास थोड़ा ठंडा पानी होता है और किनारे से दूर थोड़ा गल्फ स्ट्रीम का गर्म पानी होता है। ठीक है, ये गल, सारे सारे गल्फ स्ट्रीम के समांतर हेटरस अंतरीप तक पहुँचता है। ये थोड़ा सा हम लोग देखेंगे। एक है पूर्वी ग्रीनलैंड धारा, ये ग्रीनलैंड है और ग्रीनलैंड के पूर्व की ओर से भी उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर एक ठंडा पानी, ध्रुवों का, उत्तरी ध्रुव का ठंडा पानी आता है, जो अंततः lebrador धारा से यहाँ आकर के मिल जाता है, क्योंकि इसी बेफिन की खाड़ी से lebrador धारा का पानी भी आता है। तो यहाँ पूर्वी ग्रीनलैंड धारा का कुछ जल lebrador की ठंडी धारा से मिल जाता है। यहाँ एक बात और है, ये आइसलैंड है, आइसलैंड के पास इरमिंगर धारा थी और यहाँ पर ये नॉर्वे की धारा इधर जा रही होती है। इसका कुछ पानी कुछ स्थान पर मिश्रण होता है। ग्रीनलैंड की ठंडी धारा से इरमिंगर और नॉर्वे की गर्म धाराओं के जल का थोड़ा सा मिश्रण होता है और इस वजह से गर्म ठंडे पानी के इस मिश्रण की वजह से यहाँ भी कुछ कुछ कोहरे जैसी और मछली पालन जैसी स्थितियाँ दिखाई देती हैं। मत्स्य क्षेत्र यहाँ भी पनप जाता है, तो इस बात को भी थोड़ा सा ध्यान रखेंगे।
एक है कनारी की धारा। उत्तरी अफ्रीका के पश्चिमी तट पर हमने मडेरिया, कनारी और केप वर्ड द्वीपों की बात की थी। हम जब धाराओं की उत्पत्ति के कारकों को डिस्कस कर रहे थे तो हमने ये भी देखा था कि ध्रुवों का ठंडा पानी नीचे बैठता है और वो कनारी द्वीपों के आसपास ऊपर उठता है और कनारी धारा को जन्म देता है, जो विशेष रूप से ठंडे पानी की धारा है। तो ये केप वर्ड, कनारी और मडेरिया द्वीपों के सहारे ये कनारी की ठंडी धारा दक्षिण की उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर बहती है और अंततः इसी कनारी का पानी कोरियोलिस प्रभाव से और उत्तरी पूर्वी व्यापारिक पवनों के प्रभाव से भूमध्य रेखीय धारा का रूप धारण कर लेता है। तो ये थोड़ा सा हम लोग देखेंगे कनारी धारा को और ग्रीनलैंड धारा को और साथ में lebrador धारा को। एक sargeso सागर को भी थोड़ा सा यहाँ डिस्कस करना चाहिए। अब देखिए यहाँ हम लोग देख पा रहे हैं ये उत्तरी विषुवत रेखीय धारा हुई, फिर ये गल्फ स्ट्रीम हुई, फिर ये उत्तरी अटलांटिक प्रवाह हुआ, फिर ये कनारी की धारा हुई। चारों ओर पानी गति कर रहा है चक्रीय रूप में। इसके बीचों बीच एक शांत जल का क्षेत्र होता है जिसे sargeso सागर के नाम से जाना जाता है। सारगेसम एक पुर्तगाली भाषा का शब्द है जिसका मतलब होता है समुद्री घास या समुद्री शैवाल। इसलिए यहाँ पर बहुत बड़ी मात्रा में समुद्री शैवाल पाया जाता है। इसको हम लोग थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, बहुत बड़ी मात्रा में समुद्री शैवाल यहाँ पर पाया जाता है, इसी वजह से इसको sargeso सागर कहा जाता है। इसकी लवणता ज्यादा है और साथ में ये स्थिर पानी है। अंत में हम लोग देखते हैं दक्षिण उत्तरी अटलांटिक महासागर में जल का चक्रीय संचरण। एक गायर बनता है जिसमें जल गोल गोल घूमने की कोशिश करता है, बल्कि घूमता है। ये देखेंगे, ये थोड़ा सा डायग्राम हो सकता है आपको स्पष्ट नजर नहीं आ रहा होगा। यहाँ ये आती है उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा। कोरियोलिस प्रभाव की वजह से और धाराओं के उत्तरी गोलार्ध में, चूंकि हम जानते हैं कि उत्तरी गोलार्ध में कोरियोलिस प्रभाव की वजह से पानी और हवा अपनी मूल दिशा के दाईं ओर घूमती है। ये इसकी मूल दिशा थी। ये है उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा। उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा जन्म देती है गल्फ स्ट्रीम को। ये अपनी मूल दिशा के दाईं ओर घूमती है और इसका नाम हुआ gulf stream. Gulf stream जन्म देती है उत्तरी अटलांटिक प्रवाह को। ये कई दिशाओं में चलेगी। ये हुई उत्तरी अटलांटिक प्रवाह और उत्तरी अटलांटिक प्रवाह की एक शाखा जन्म देती है कनारी धारा को। कुल मिलाकर हम लोग धाराओं की उत्पत्ति के संबंध में जो बात कर चुके हैं कि उत्तरी गोलार्ध में पानी और धाराएं अपनी मूल दिशा के दाईं ओर घूमती है, क्योंकि ये विक्षेपण बल का कमाल होता है। इस तरह से यदि हम देखें तो प्रत्येक धारा अपनी मूल दिशा के दाईं ओर घूमती हुई एक चक्र का निर्माण कर देती है, जिसे गायर के नाम से जाना जाता है। दो बातें आप लोगों को ध्यान रखनी है। जल की गति कैसी हुई? दक्षिणावर्त। इस दक्षिणावर्त को हम लोग क्लॉकवाइज भी बोलेंगे, क्लॉकवाइज यानी जल की गति हुई इस तरह से, जिस तरह से घड़ी की सुइयां चलती हैं।
तो इसको ध्यान देंगे, जल की गति हुई दक्षिणावर्त या फिर क्लॉकवाइज। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं प्रतिविषुवतीय धारा। जहां विषुवतीय शब्द आ जाए, आप लोग ध्यान रखने की पूरी कोशिश करेंगे कि विषुवत रेखा का इलाका गर्म होता है। अब भले ही विषुवतीय धारा हो या प्रतिविषुवतीय धारा हो, दोनों की दोनों धाराएं गर्म होंगी। यहां आपको हमेशा ध्यान रखते हुए चलना है। विषुवतीय धारा की बिल्कुल उल्टी होती है, प्रति का मतलब उल्टा होता है, लेकिन उल्टे का मतलब क्रम से, दिशा से उल्टा होना है। आ, मौसम के ऊपर उसकी जो प्रकृति है गर्म ठंडी, इस रूप में आप उसको उल्टा नहीं मानेंगे, क्योंकि विषुवत रेखा है। अब भले विषुवत रेखा के ऊपर पानी पूर्व से पश्चिम चले या पश्चिम से पूर्व चले, वो तो गर्म ही होगा, गर्म ही होगा। तो प्रकृति तो गर्म होगी, लेकिन प्रति विषुवतीय धारा मुख्य विषुवतीय धारा के बिल्कुल उल्टी दिशा में बहती है, यानी पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर चलती है। ये पश्चिम दिशा है और ये पूर्व दिशा है। दो बातों को ध्यान रखने की कोशिश करेंगे। एक तो ये कि जो विषुवतीय धारा इस तरह से आई थी, एक तो उत्तरी भूमध्य रेखीय धारा और एक दक्षिणी भूमध्य रेखीय धारा, इन दोनों विषुवतीय धाराओं के कारण पूर्व दिशा में जलतल कम हो जाता है और पश्चिम दिशा में जलतल बढ़ जाता है। इस कम हुए जलतल की क्षतिपूर्ति के लिए इन दोनों धाराओं के बीचों बीच में एक मंद प्रवाह वाली धारा उल्टी दिशा में बहना शुरू कर देती है, ताकि पूर्वी तट के ऊपर जाकर के पानी की कमी को पूरा कर सके, क्षतिपूर्ति कर सके। ये देखेंगे, ये क्षतिपूरक धारा होती है। तो इसकी दिशा कौन सी होगी? पश्चिम से पूर्व। ये देखेंगे, पश्चिम से पूर्व दिशा में ये धारा चलती है। एक और खास बात आप लोग ध्यान रखेंगे, जब ये प्रतिविषुवतीय धारा, ये गिनी की खाड़ी है, ये वाला इलाका है गिनी की खाड़ी, यहां तक पहुंचती है, तो इस इलाके में इसे कहा जाता है गिनी की धारा। गिनी की धारा, गिनी की खाड़ी के आसपास प्रतिविषुवतीय धारा को गिनी धारा के नाम से जाना जाता है। और यहां से एक आध बार प्रश्न पूछा जा चुका है। हम फिर मिलेंगे आ, किसी अन्य महासागर की धाराओं के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।